नाज़रीन आदाब। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं Viqarunnisa lecturer department of education and training आपका खैर मकदम करती हूँ। आज मैंने जिस मौजू को इंतख़ाब किया है वो तालीमी टेक्नोलॉजी से लिया गया है। आज का हमारा मौजू है Edgar Dale ke Iktesabi Tajrubaat का मखरूत, यानी Edgar Dale's cone of learning experiences. क्योंकि आज का मौजू तालीमी टेक्नोलॉजी से लिया गया है, इसीलिए सबसे पहले तालीमी टेक्नोलॉजी के मफ़हूम को समझने से पहले हम तालीम और टेक्नोलॉजी को अलग-अलग तरह समझेंगे। पहले देखेंगे कि तालीम से क्या मुराद है। तालीम यानी Education एक लातीनी लफ्ज़ एजुकेर से लिया गया है, जिसके लफ्ज़ी माने हैं उभारना, टू ब्रिंग आउट, यानी तुलबा की पोशीदा सलाहियतों को उभारना। मुख्तलिफ़ माहिर तालीम ने मुख्तलिफ़ तरह से तालीम को बयान किया है। चंद माहिरीन के ज़रिए दिए गई कुछ तारीफ़ी का इयादा करेंगे। सुक़रात के मुताबिक़ तालीम का मतलब है हर इंसान के दिमाग में पोशीदा शक्ल में कायनात से तस्लीम शुदा मौजूदा ख़यालात को वाज़ेह करना। पेस्टालॉजी का ख़याल था कि इंसान की जिबली क़ुव्वतों की फ़ितरी हम आहंगी और तरक्की पज़ीर बालीदगी को तालीम कहते हैं। फ्रोबेल के मुताबिक तालीम वो अमल है जिसके ज़रिए बच्चे की जिबली क़ुव्वतें बाहर ज़ाहिर होती है। गांधी जी के अल्फाज तालीम के मुताबिक उन्होंने तालीम को इस तरह से डिफ़ाइन किया कि तालीम से मेरा मतलब इन बेहतरीन खूबियों का इजहार है जो बच्चे और इंसान के जिस्म, दिमाग और रूह में पोशीदा है। इन तमाम तारीफ़ों का इयादा करने के बाद आप समझ चुके होंगे कि तालीम एक ऐसा अमल है जिससे इंसानी बर्ताव में पसंदीदा सिम्त में तब्दीली लाई जाती है या एक फ़र्द को अपनी पोशीदा सलाहियतों को हत्तल इम्कान बाहर लाने में मदद देती है। टेक्नोलॉजी, आप तालीम से वाकिफ़ हो चुके हैं, अब देखते हैं कि टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है। टेक्नोलॉजी को यूनानी लफ्ज़ों टेक्निक और लोगों से अख़्ज़ किया गया है। टेक्निक के माने हुनर और महारत के हैं, लोगों के माने मुतालिया के हैं। इस तरह टेक्नोलॉजी के माने साइंसी महारतों का अमली काम में इतलाक़ है। टेक्नोलॉजी किसी भी मकसद के हुसूल के लिए मुंतबिक तकनीकों और तरीक़ों का मुनज़्ज़म मुतालिया और अमली काम में इसका इतलाक़ है। तालीम और टेक्नोलॉजी से वाकिफ़ होने के बाद आप तालीमी टेक्नोलॉजी को इन दोनों को मरबूत करने के बाद इसके माने आप समझ सकते हैं। तालीमी टेक्नोलॉजी दर्स व तदरीसी अमल में इस्तेमाल होने वाली साइंसी मालूमात का तरतीब वार इतलाक़ है, जिससे तदरीस और तरबियत में बेहतरी लाई जाती है। तालीमी अमल में मुख्तलिफ़ तदरीसी तरीक़ों और मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे हम तलबा को बेहतर से बेहतर और मौसर तरीक़े से इक्तिसाब दे सकते हैं। तालीमी टेक्नोलॉजी में सिर्फ हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर आलात नहीं होते, बल्कि हमारी तालीमी टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर आलात को मिलाकर मुकम्मल होती है। हार्डवेयर आलात जैसे कि हार्डवेयर आलात में आपके शामिल हैं computer, television, overhead projector, tape recorder, radio, VCR, charts, models, graphs, teaching machines और दीगर अशिया। सॉफ्टवेयर में आपके cassettes, film strip, transparencies, microfilm, slides और दीगर अशिया शामिल हैं। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर आलात को मिलाकर हम तालीमी टेक्नोलॉजी का इआदा करते हैं, यानी तालीमी टेक्नोलॉजी में दोनों तरह के आलात को इस्तेमाल करते हैं। सॉफ्टवेयर में आपके तदरीसी तरीक़े और नई नई तकनीकें शामिल हैं। अब तालीमी टेक्नोलॉजी के दिए हुए कुछ माहिरीन के ज़रिए तारीफ़ात का इआदा करेंगे। National Council for Education Technology ने तालीमी टेक्नोलॉजी की तारीफ़ इस तरह की है। तालीमी टेक्नोलॉजी निज़ामों, तकनीकों और ज़राए इमदाद के इर्तिक़ा, इंतबाक़ और तअय्युन क़दर का नाम है, जिसका मकसद इंसानी इक्तिसाब के अमल में बेहतरी लाना है। लिहाजा तालीमी टेक्नोलॉजी के मफ़हूम में ना सिर्फ हार्डवेयर आलात शामिल हैं, बल्कि वो सब तरीक़े अमल भी शामिल हैं जो इंसानी इक्तिसाब में मददगार हैं। एक और तारीफ़ लेत माहिर तालीम ने इस तरह से तालीमी टेक्नोलॉजी को डिफ़ाइन किया है। तालीमी टेक्नोलॉजी इक्तिसाब और हालात इक्तिसाब के बारे में साइंटिफिक इल्म का इंतबाक़ है, ताकि तदरीस और इक्तिसाब की असर पज़ीरी और इस्तेदाद में इजाफ़ा किया जाए। साइंसी तौर पर मुसल्लमा उसूलों की अदम मौजूदगी में तालीमी टेक्नोलॉजी तजुर्बाती मुशाहिदे की तकनीकों को इक्तिसाबी मौक़े पर बेहतर बनाने के लिए बराए कार लाती है। एक और माहिर तालीम अनविन ने इस तरह से तालीमी टेक्नोलॉजी को बयान किया है। जदीद महारतों का तालीम और तरबियत के हुसूल के लिए इंतबाक़ तालीमी टेक्नोलॉजी कहलाता है। अब आइए देखेंगे कि तालीमी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के क्या फ़वाइद हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि अवाम को तालीम दी जा सकती है। इस बात से आप ख़ुद भी वाकिफ़ हैं कि आबादी और इल्म में एक अजीम धमाका हुआ है, इसलिए अवाम को तालीम से आरास्ता करना वक्त की अहम ज़रूरत है। ये मसला इस वक्त और ज़्यादा संगीन हो जाता है जब हम देखते हैं कि समाज का बड़ा तबक़ा गैर तालीमी याफ्ता है।
इसलिए तालीमी टेक्नोलॉजी की बड़ी ज़िम्मेदारी समाज के बड़े तबक़े को बहुत महदूद वक्त में बहुत ज़्यादा मालूमात फ़राहम करना है। इस सिलसिले में आप तालीमी टेक्नोलॉजी से मदद ले सकते हैं। इसमें मास मीडिया जैसे टेलीविज़न, रेडियो, अखबारात और दीगर जदीद टेक्नोलॉजियों मसलन कंप्यूटर और इत्तलाती टेक्नोलॉजी जैसे ईमेल, इंटरनेट वगैरह, ये तमाम के लिए हमारा मैदान वसी खुला है। नाख्वांदा लोगों को भी जदीद तरीक़ों और तदरीस व इक्तिसाब की तकनीकों के ज़रिए ख्वांदा बनाया जा सकता है। आवाम को तालीम, ये रहा एक इसका पहलू जो इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। और दूसरी तरफ हम देखेंगे तो तालीमी टेक्नोलॉजी की मदद से हम तलबा को तारीख़ी मालूमात फ़राहम कर सकते हैं। ऐसे वाक़यात जिसका हम इआदा नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर आप तालीमी टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाते हुए तलबा को बेहतर से बेहतर आप इक्तिसाब दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर, क्या हिरोशिमा और नागासाकी के धमाके पर हमारा नुक्ते नज़र एक जैसा है जिसे हम तलबा को पेश कर सकें? ये ना आसान है और ना मुमकिन है। इसी तरह मिसाल के तौर पर पोखरान में किए गए न्यूक्लियर टेस्ट के बारे में इस नज़रिए के हामिल नहीं हो सकते। इसलिए ऐसे रिकॉर्ड मुनासिब मौके पर किसी फ़िल्म की शक्ल में तलबा के लिए बहुत कीमती हो सकते हैं। यही चीज़ तालीमी टेक्नोलॉजी फ़राहम करती है। आवाम को तालीम दे सकते हैं। इसके अलावा आप ऐसे महंगे और ख़तरनाक तजुर्बात जो हम कमरे जमात में लाकर तलबा को दिखा नहीं सकते और इनका तजुर्बा तलबा कर नहीं सकते, ऐसे तजुर्बात को भी हम तालीमी टेक्नोलॉजी के ज़रिए कमरे जमात में पेश कर सकते हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी के बहुत से मैदान हैं जिनमें बाज़ तजुर्बात मौसर इक्तिसाब के लिए बहुत अहम है, लेकिन वो मुअल्लिम के लिए ना तो तजवीज़ किए जा सकते हैं और ना क्लासरूम में इन्हें किया जा सकता है, क्योंकि इसमें काफ़ी ख़तरात और मुसारिफ दरपेश होते हैं। ऐसे तजुर्बात को किसी लेबोरेटरी या दीगर जगह एहतियात करके नई इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी की मदद से रिकॉर्ड कर लिया जाता है और मौसर इक्तिसाब की गर्ज़ से तलबा और मुअल्लिमीन के ज़रिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा तालीमी टेक्नोलॉजी के और बहुत से फ़ायदे हैं। मिसाल के तौर पर आप खेल और मुशाबहत लीजिए। खेल के ज़रिए भी ऐसे बहुत से तसव्वुरात सीख सकते हैं जो क्लासरूम की रिवायती अंदाज़ में नहीं सिखाए जा सकते। खेल और मुशाबहत फ़ौजी जवानों और हवाबाज़ों की तरबियत के लिए भी बहुत मुफीद है। एक और तालीमी टेक्नोलॉजी का फ़ायदा है, वो है फासलाती तालीम। यानी फासलाती तालीम में तालीमी टेक्नोलॉजी की बहुत बड़ी अहमियत है। फासलाती तालीम और ओपन स्कूल में भी इसका बहुत बड़ा किरदार है।
आज अमले की तरबियत और बाकायदा तालीम की इनके मैदान की नौ बनौ तरक्कियों से बाखबर रखने के लिए बहुत ज़रूरी हो चुके हैं। इस सिलसिले में फासलाती तालीम के प्रोग्राम जो तालीम का रिवायती अमल है, एक मुकाम बना लिया है। और फासलाती तालीम में हम टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से बहुत ही बेहतर अंदाज़ में तलबा को तालीम फ़राहम कर सकते हैं। एक और फ़ायदा तालीमी टेक्नोलॉजी का है, हम तहक़ीक़ में इसकी मदद ले सकते हैं। तहक़ीक़ की अहमियत से आप सब वाकिफ़ हैं कि तहक़ीक़ किस तरह हमारी मुल्क की तरक्की और हमारे समाज की तरक्की के लिए ज़रूरी है। तो इस तहक़ीक़ के अमल में हम तालीमी टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तालीमी टेक्नोलॉजी के फ़वाइद से आप वाकिफ़ हो चुके हैं। इसके फ़ायदे ये हैं कि हम कमरे जमात में कसीर तलबा को आसानी से तालीम दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर कमरे जमात में अगर तलबा की तादाद बहुत ज़्यादा है तो ये मुअल्लिम के लिए बहुत ही नामुमकिन होता है कि वो एक अपनी आम आवाज़ से तमाम तलबा तक पहुँच सके। इसके बरक्स अगर मुअल्लिम तालीमी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है तो वो मौसर तरीक़े से कसीर तलबा को आसानी से तालीम फ़राहम कर सकता है और इसकी मदद से तलबा भी अपने रफ़्तार से सीखते हैं। इन्हें इनफिरादी तवज्जो मिलती है। इनफिरादी तवज्जो इस तरह मिलती है कि अगर आप तलबा को किसी टीचिंग मशीन या कंप्यूटर के ज़रिए इक्तिसाब दे रहे हैं तो तलबा जो है उन्हें इनफिरादी तौर पर करेंगे और ख़ुद अपनी स्पीड से वो आगे बढ़ेंगे। तालीमी टेक्नोलॉजी की मदद से तरसील को बेहतर बनाया जा सकता है। मुअल्लिम और तलबा के दरमियान बेहतर तरसील हो सकती है। तालीमी टेक्नोलॉजी से आप जो भी मवाद पढ़ा रहे हैं इसको दिलचस्प तरीक़े से पेश कर सकते हैं, जिससे तलबा में मुहर्रिका पैदा होगा। ना सिर्फ मुहर्रिका पैदा होगा बल्कि इन्हें अपने मज़मून और अपने मुअल्लिम की तरह मुअल्लिम की तरफ भी राग़िब होंगे और इनकी दिलचस्पी बढ़ेगी। आप तालीमी टेक्नोलॉजी से वाकिफ़ हो चुके हैं, इसकी अहमियत से भी वाकिफ़ हो चुके हैं। इसकी अहमियत और ज़्यादा जब बढ़ती है क्योंकि इसमें तमाम हिस्सी अज़ा का काम होता है, यानी किसी भी इंसान की दिमाग तक पहुंचने के लिए उसके कान और आँख बहुत ज़रूरी होते हैं। इसीलिए अगर हम तालीम में भी हिस्सी अज़ा को इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारा इक्तिसाब मुकम्मल सौ फ़ीसद होगा और तलबा को भी सीखने में दिलचस्पी महसूस होगी, वो देर तक याद रखेंगे। हिस्सी अज़ा की बहुत अहमियत है। ये अहमियत इस मकौले से भी ज़ाहिर होती है, मैं सुनता हूँ भूल जाता हूँ, मैं देखता हूँ याद रखता हूँ, लेकिन जब मैं करता हूँ तो समझ पाता हूँ। जी हाँ, बिल्कुल ठीक इसी तरह से अगर कोई चीज़ हम ख़ुद अपने तौर पर कर कर सीखते हैं तो वो बहुत देर तक हम उसे याद रखते हैं। यही चीज़ हम अगर तालीम में इस्तेमाल करेंगे तो इससे तलबा को बहुत फ़ायदा होगा। वो देखी हुई चीज़ भूल जाते हैं, सुना हुआ भूल जाते हैं, लेकिन जब वो अमली तौर पर उसे अंजाम देते हैं तो बहुत देर तक याद रखते हैं। और ये बात को माहिरीन ने भी साबित किया है कि इक्तिसाब के अमल में तमाम हिस्सी अज़ा अपना अपना रोल अदा करते हैं। इक्तिसाब की अमल में बसारत के ज़रिए तिरासी फ़ीसद इक्तिसाब हासिल होता है और इक्तिसाब का ग्यारह फ़ीसद हिस्सा समाअत यानी सुनने के ज़रिए हासिल होता है। इक्तिसाब का तीन अशारिया पाँच फ़ीसद हिस्सा एहसास से सूंघने या बू के ज़रिए हासिल होता है। इक्तिसाब का एक अशारिया पाँच फ़ीसद हिस्सा एहसास लम्स छूने या महसूस करने के ज़रिए हासिल होता है। यानी इक्तिसाब में आपके तमाम हिस्सी अज़ा बराबर का रोल अदा कर रहे हैं। ये रहा आपका इक्तिसाब का फ़ीसद। अगर आप याद रखने का फ़ीसद देखेंगे, यानी कौन सा हिस्सी अज़ा याद रखने में कितनी मदद कर रहा है, तो समाअत के ज़रिए आप बीस फ़ीसद याद रख सकते हैं, बसारत के ज़रिए तीस फ़ीसद याद रख सकते हैं, समाअत और बसारत के ज़रिए पचास फ़ीसद याद रख सकते हैं, बोलने के ज़रिए अस्सी फ़ीसद याद रख सकते हैं, लेकिन बोलने और करने से नब्बे फ़ीसद तक याद रखा जा सकता है। ये बात माहिरीन ने रिसर्च के ज़रिए साबित की है कि ये बात साफ ज़ाहिर हो चुकी है कि अगर इक्तिसाब मुकम्मल सौ फ़ीसद हासिल करना हो तो इसके लिए तमाम हवास को मुतहर्रिक और बाअमल रखना और तुलबा को इक्तिसाब तजरु इक्तिसाबी तजुर्बात फ़राहम करना बहुत ज़रूरी है। हवास को मुतहर्रिक रखने के लिए इक्तिसाबी तजुर्बात फ़राहम करना ये मुअल्लिम के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है। तो किस तरह से या किस तरह से इनको इक्तिसाबी तजुर्बात फ़राहम किए जा सकते हैं, कौन से इक्तिसाबी तजुर्बात बेहतर हो सकते हैं, कौन से इक्तिसाबी तजुर्बात से तुलबा ज़्यादा देर तक सीखते हैं और याद रखते हैं। तो इस बात को एक माहिर तालीम Edgar Dale नामी एक माहिर तालीम ने एक मखरूत की शक्ल में पेश किया है, जिसे हम Edgar Dale के इक्तिसाबी तजुर्बात का मखरूत कहते हैं। Edgar Dale's cone of learning experiences. इस मखरूत में निचली सतह से ऊपरी सतह मखरूत की शक्ल में आप देख सकते हैं। इसमें निचली सतह के जो तजुर्बात हैं वो तुलबा के लिए बेहतरीन तजुर्बात है, यानी अगर हम तुलबा को ऐसे तजुर्बात फ़राहम करें तो हमारा तालीमी अमल बहुत ही बेहतर बन सकता है और तुलबा बहुत अच्छी तरह से सीख सकते हैं। तो इस मखरूत को आप देखने के बाद इसका जायज़ा लेंगे तफसील से। तो सबसे निचली सतह में जो आप मखरूत में देख सकते हैं वो रास्त मकसदी तजुर्बात, डायरेक्ट पर्पसफुल एक्सपीरियंसेस। ये तजुर्बे साइक नफ्सियाती पहलू लर्निंग बाय डूइंग इक्तिसाब बज़रिए अमल पर मुनहसिर है, यानी तुलबा ख़ुद अपने तौर पर कर कर सीखेंगे। जैसे मिसाल के तौर पर इसमें तुलबा को तजुर्बे ख़ाने में अमली तौर पर काम करने का मौका फ़राहम किया जाएगा। जैसे वो ऑक्सीजन को तैयार करेंगे, उनके ख़वास का तज्ज़िया करेंगे, इनके तिब्बी और कीमियाई ख़वास की जांच करेंगे। इसी तरह एक साइंस का मुअल्लिम तुलबा को फेफड़े बताएगा और तुलबा इसे सीखेंगे। लेकिन ऐसे तजुर्बात फ़राहम करना बाज़ औक़ात नामुमकिन होता है। उस वक्त हम रास्त तजुर्बे फ़राहम नहीं कर सकते, तो वहाँ पर बिलरास्त तजुर्बे फ़राहम किए जा सकते हैं। बिलरास्त तजुर्बे या कॉन्ट्राइव्ड एक्सपीरियंसेस। जब कोई हकीकी शय दस्तयाब नहीं होती तो इसके मुतबादिल के तौर पर किसी मॉडल को इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें तुलबा अब तजुर्बे ख़ाने में तजुर्बात हासिल करते हैं और मॉडल्स के ज़रिए तुलबा को हकीकत का पता चलता है। मिसाल के तौर पर ताज, अगर आप ताजमहल के बारे में पढ़ा रहे हैं तो ताजमहल ना तो आप बच्चों को लेकर जा सकते हैं या फिर कमरे जमात में लाना तो नामुमकिन है। तो आप यहाँ पर उनको ताजमहल का मॉडल दिखा सकते हैं, दिल का मॉडल दिखा सकते हैं, आँख का मॉडल, फेफड़े के मॉडल, ये तमाम चीज़ें मॉडल्स के ज़रिए आप बच्चों को मिसालें दे सकते हैं और तुलबा इनके ज़रिए हकीकत का पता चलता है और सीखने में बहुत मौसर साबित होते हैं। आपने देखा कि तुलबा को रास्त तजुर्बे अगर फ़राहम करें तो ये बहुत ही बेहतर है। ऐसी सूरत में जहाँ पर रास्त तजुर्बे फ़राहम नहीं किए जा सकते तो उन्हें बिलरास्त तजुर्बे फ़राहम करिए। बिलरास्त तजुर्बे भी फ़राहम करना जहाँ पर मुश्किल हो तो हम आइए देखते हैं कि और किस तरह से तुलबा को इक्तिसाबी तजुर्बात फ़राहम कर सकते हैं। ड्रामाटाइज्ड एक्सपीरियंसेस, ड्रामाई तजुर्बों के ज़रिए हम तुलबा में इक्तिसाब का अमल जारी रख सकते हैं। बाज़ औक़ात कोई भी वाक़या बज़ात ख़ुद देखना मुमकिन नहीं होता, जैसे माज़ी के वाक़यात का तजुर्बा या मुस्तक़बिल के वाक़यात मालूम करना मुश्किल होता है। ऐसी सूरत में हम मुनासिब होता है कि तुलबा को इक्तिसाबी अमल ड्रामा और अमली सरगर्मियों के ज़रिए दे सकें। मिसाल के तौर पर तारीख़ी वाक़यात को तुलबा अमली तौर पर हिस्सा लेते हुए इसमें सीखते हैं और मालूमात हासिल करते हैं। अगर ड्रामाई तजुर्बात तुलबा को मुनासिब वक्त में मुहैया किया जाए तो ये बहुत ही बेहतर है, लेकिन ड्रामा के बाद आप मखरूत में देखेंगे कि अगर आप ऊपरी की सतह पर आएंगे तो वहाँ पर है आपका मुज़ाहिरे या डिमॉन्स्ट्रेशंस। मुज़ाहिरे किसी भी तसव्वुर को समझाने के लिए तजुर्बात का सहारा लेना पड़ता है। इसमें मुअल्लिम का रोल बहुत अहम होता है।
और तलबा मुशाहिदे के ज़रिए सीखते हैं, हकीकत का पता उनको अंदाज़ा होता है। जैसे एक साइंस का मुअल्लिम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बरक़ी पाशीदगी के ज़रिए अलहदा करता है और एक समाजी इल्म का मुअल्लिम मैप रीडिंग दिखाकर तलबा को इक्तिसाब देता है, या एक रियाजी का टीचर ज्योमेट्रिकल बॉक्स के इस्तेमालात के ज़रिए तलबा को इक्तिसाब का अमल देता है। मुझे मुज़ाहिरे के ज़रिए तलबा ख़ुद सीखते हैं और ये भी जो है बहुत ही एक इक्तिसाब का बेहतरीन मौका फ़राहम होता है। इसके बाद आप सैर व तफरीह, फ़ील्ड ट्रिप्स, यानी तलबा को हम तालीमी तफरीह के लिए ले जा सकते हैं। हम हर शय को कमरे जमात में पेश करने से क़ासिर हैं, ये बात आप भी जानते हैं। ऐसे मौक़ों पर तलबा को आसार क़दीमा, फैक्ट्री, हवाई जहाज़, ज़ू पार्क या फिर ऐसे मुकामात पर जहाँ से तलबा कुछ ना कुछ सीख सकते हैं, तलबा को वो तजुर्बात जो स्कूल के बाहर हासिल होते हैं। मिसाल के तौर पर तलबा को हम कई तारीख़ी मकामात पर तफरीह के लिए ले जाया जा सकता है और तलबा प्रोजेक्ट और इंटरव्यू मुनक़्क़िद करके यहाँ पर इक्तिसाब का अमल जारी रखते हैं। फिर सैर व तफरीह के ज़रिए भी तलबा में बहुत अच्छी तरह इक्तिसाब होता है। सैर व तफरीह भी एक अच्छा मौज़ू है, यहाँ पर हम तलबा को इक्तिसाब का इल्म दे सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे नुमाइशी अशिया यानी एग्ज़िबिट्स। नुमाइशी अशिया की तालीम में क्या अहमियत है, इसमें किस तरह से हिस्सी अज़ा पूरी तरह काम करते हैं। नुमाइशी अशिया में हैं आपके तसावीर हैं, मॉडल्स हैं, फ़ोटोग्राफ्स हैं, नक्शा जात, चार्ट वगैरह। ये तमाम चीज़ें मुअल्लिम की मदद से, मुअल्लिम की ज़ेर निगरानी में तलबा तैयार करते हैं। एक तालिब इल्म तमाम नुमाइशी अशिया को अकेला तैयार नहीं कर सकता, इसीलिए तमाम तलबा बिलरास्त तौर पर इसमें हिस्सा लेते हैं और इक्तिसाबी तजुर्बात को फ़रोग़ दे सकते हैं। वो तजुर्बात जो तलबा किसी नुमाइश में हिस्सा लेकर या इनका मुशाहिदा करके सीखते हैं, इसमें तलबा में बेहतरीन इक्तिसाब होता है और तलबा देखी हुई चीज़ को ज़्यादा देर तक याद रखते हैं। नुमाइश के बाद आप देखेंगे कि किस तरह से टेलीविज़न और मोशन पिक्चर्स यानी मुतहर्रिक फ़िल्म के ज़रिए भी हम मुनासिब इक्तिसाब तलबा को फ़राहम कर सकते हैं। मुतहर्रिक फ़िल्म के ज़रिए तलबा को बिलरास्त तजुर्बात फ़राहम किए जा सकते हैं और तालीमी इक़दार वाली फ़िल्मों को दिखलाकर तलबा की दिलचस्पियों को बढ़ाया जा सकता है। वो तजुर्बात जो टेलीविज़न और मुतहर्रिक तसावीर के ज़रिए सीखते हैं, हकीकत को समझने में काफ़ी मदद देते हैं और किसी शय की हकीकी तस्वीर को साफ़ और वाज़ेह तौर पर इसकी मदद से तलबा को दिखाया जाता है और तलबा में इक्तिसाब का अमल बेहतरीन तौर पर होता है।
लेकिन जहाँ पर टेलीविज़न या फिर मुतहर्रिक फ़िल्में अगर आपको मुहैया नहीं हो सके या फिर आपके पास वो फ़िल्में ना हो तो आप यहाँ पर गैर मुतहर्रिक फ़िल्में का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपके उसके बाद का स्टेप है, यहाँ पर सिर्फ आपके तमाम हिस्सी अज़ा जो है इसमें इन्वॉल्व नहीं रहेंगे। यहाँ पर आपका देखने के ज़रिए सिर्फ आपका बसारत के ज़रिए यहाँ पर आपका इक्तिसाब होगा। रेडियो के ज़रिए तुलबा में ख़याली तसव्वुर उजागर किया जा सकता है। इस तरह गैर मुतहर्रिक फ़िल्म का बगौर मुशाहिदा करते हुए तसव्वुर का फ़हम कर लेते हैं। इसमें तुलबा खामोश तस्वीरों, रेडियो, रिकॉर्डिंग के ज़रिए इक्तिसाब हासिल करते हैं। ये एक आसान और मौसर तरीक़ा है। कोई भी मुअल्लिम इसे कमरे जमात में इस्तेमाल कर सकता है और तुलबा को एक बेहतरीन इक्तिसाब फ़राहम कर सकता है। इसके बाद हम देखेंगे कि अगर आप मुतहर्रिक फ़िल्में या गैर मुतहर्रिक फ़िल्में भी मुहैया नहीं हैं आपके पास, तो आप बसरी अलामतों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बसरी अलामतों के ज़रिए तुलबा तसव्वुरात को क़ायम कर लेते हैं। इनके ज़रिए तुलबा इक्तिसाबी तजुर्बात को भी हासिल कर लेते हैं। बसरी अलामतें मिसाल के तौर पर ग्राफ स्केच है, चार्ट है, ये तमाम चीज़ें जो है बसरी अलामतों में शामिल होंगे। और सबसे ऊपर की सतह पर है आपका वर्बल सिंबल्स या ज़बानी अलामतें। ज़बानी अलामतों का इस्तेमाल तो होता ही रहता है, लेकिन ज़बानी अलामतों के अलावा अगर हम दूसरे अशिया का इस्तेमाल करेंगे तो हमारा इक्तिसाब बहुत ही बेहतर होगा। ज़बानी अलामतें मिसाल के तौर पर आप ज़बानी तौर पर तुलबा को कहेंगे और तुलबा अपने ख़याल या फिर अपने तसव्वुर में उसका पिक्चर फ्रेम करेंगे। ऐसे तजुर्बात जो तुलबा ज़बानी अलामतों से सीखते हैं, हालांकि इनकी तस्वीर या शक्ल दिखाई नहीं देती, लेकिन ये आसानी से समझ पाते हैं और इसे इनका तसव्वुर क़ायम करते हैं। मिसाल के तौर पर आप लीजिए, एक मुअल्लिम कमरे जमात में पढ़ाते वक्त लफ्ज़ घोड़ा इस्तेमाल करता है। तुलबा ना तो इसकी तस्वीर देखते हैं और ना इसको आवाज़ सुनते हैं, फिर भी घोड़ा जैसे अल्फाज ज़बानी तौर पर सीख समझते हैं और अब इसका तसव्वुर क़ायम करते हैं। तो ज़बानी अलामतों के अलावा अगर मुअल्लिम कमरे जमात में तदरीसी अशिया का इस्तेमाल करे तो इसमें तमाम हिस्सी अज़ा इस्तेमाल होते हैं और तुलबा अच्छी तरह से इक्तिसाबी अमल में शामिल होते हैं। इस मखरूत से वाकिफ़ होने के बाद हम इस बात से मुत्तफ़िक़ हैं कि अगर हम अपने दिमाग तक या फिर अपने हवास के तक पहुंचना चाहते हैं तो तमाम हिस्सी अज़ा का इसमें अफ़ाल होता है और तमाम हिस्सी अज़ा को मुतहर्रिक करना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम मुतहर्रिक।
हिस्सी अज़ा को मुतहर्रिक रखने के लिए कोई ना कोई तजुर्बात फ़राहम करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम इक्तिसाबी तजुर्बात फ़राहम करेंगे तलबा को तो तलबा बहुत अच्छी तरह से इक्तिसाब के अमल में हिस्सा लेंगे। जो भी वो सीखेंगे वो ज़्यादा देर तक याद रखेंगे, उन्हें अपने मज़मून से दिलचस्पी होगी और सीखने में बहुत देर तक बहुत मदद करेंगे। आज आपने तालीमी टेक्नोलॉजी के बारे में मालूमात हासिल किए। आपने देखा कि तालीमी टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है, तालीमी टेक्नोलॉजी के क्या फ़वाइद है। तालीमी टेक्नोलॉजी के फ़वाइद यानी हम तालीमी टेक्नोलॉजी की मदद से आवाम को तालीम दे सकते हैं, कसीर तादाद में तलबा को तालीम दे सकते हैं, उनकी दिलचस्पी बढ़ा सकते हैं, तलबा में मुहर्रिका पैदा कर सकते हैं। तो ये बहुत फासलाती तालीम में भी तालीमी टेक्नोलॉजी के बहुत फ़ायदे हैं। ये तमाम फ़वाइद का जायज़ा लेने के बाद आपने इस बात को अख्ज़ किया कि अगर हम इक्तिसाबी तजुर्बात के ज़रिए तलबा को तालीम दें तो ये तालीम तलबा के लिए बहुत मुफीद होगी, कारआमद होगी और वो हकीकत का पता उन्हें चलता है। तो आज आपने Edgar Dale के Iktesabi Tajrubaat के मखरूत के बारे में मालूमात हासिल किए, जो तालीमी टेक्नोलॉजी में से जो एक उन्वान था। अगर इस पर आपको मज़ीद मालूमात आप चाहते हैं या फिर आपके ज़हन में कोई सवालात हैं तो हम आप हमसे इस पते पर राब्ता कर सकते हैं। निज़ामत फासलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद पाँच सिफ़र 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 तीन दो। आज के इस तालीमी प्रोग्राम में बस इतना ही। अगले तालीमी प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आदाब।